Welcome student, subscribe कीजिए medical guide YouTube channel और पाइए medical related latest update. So students, इस वीडियो में हम बात करेंगे R U H S B S C nursing entrance exam दो हज़ार इक्कीस की काउंसलिंग के बारे में। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं वो काउंसलिंग के बारे में मुझे कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पर देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आपकी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग है वो तो यहाँ पर देखिए कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि उसका जो allotment letter है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। allotment letter कब जारी किया जाएगा, साथ ही इसके वीडियो इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपकी सेकंड राउंड काउंसलिंग है वो कब शुरू होगी, यानी कि अभी काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने फर्स्ट राउंड में भाग नहीं लिया लेकिन वो सेकंड राउंड का वेट कर रहे हैं कि सेकंड राउंड कब शुरू होगी, इसके बारे में हम जानकारी लेने वाले हैं, पूरी अपडेट आपको देंगे। साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे जो जिन स्टूडेंट ने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लिया है उनको फिलहाल allotment letter से पहले भी बहुत सारी प्रिपरेशन करनी बाकी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट्स, तो allotment letter जारी होने के बाद में आपको कॉलेज में रिपोर्टिंग का बहुत ही कम टाइम दिया जाएगा, तो स्टूडेंट इन बातों का ध्यान जरूर रखना वरना आप अपनी कॉलेज मिस कर सकते हो। सो स्टूडेंट, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर फर्स्ट राउंड की, फिर बात करेंगे यहाँ पर सेकंड राउंड की। पूरी अपडेट इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर देखिए first round counselling. First round counselling है वो यहाँ पर चॉइस फिलिंग है वो यहाँ पर देखिए आप काफ़ी दिन हो गए इसको कंप्लीट हो गई है फर्स्ट राउंड की, और काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इनमें पार्टिसिपेट भी लिया, लेकिन अभी क्या है इसका जो allotment letter है उसके यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट है जो वेट कर रहे हैं, अभी इसका allotment letter है वो जारी नहीं हुआ। तो इसका allotment letter की बात करें तो इसका allotment letter आपका जारी होगा यहाँ पर अप्रैल के फर्स्ट वीक में। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, अप्रैल के स्टार्टिंग में इसका जो है यानी कि फर्स्ट वीक में आप समझ सकते हो सात अप्रैल से पहले पहले इसका allotment letter है वो जारी हो जाएगा स्टूडेंट। तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में इसका हो सकता है फर्स्ट सेकंड थर्ड अप्रैल को जारी हो जाए, तो इसका अलॉटमेंट है वो अप्रैल के फर्स्ट वीक में हंड्रेड परसेंट इसका allotment letter है वो जारी हो जाएगा। अब दूसरी बात यहाँ पर देखिए, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसके डॉक्यूमेंट्स और फीस यहाँ पर कंप्लीट नहीं है लेकिन allotment letter होने का वेट कर रहे हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में मैं बताना चाहता हूँ कि आपको कौन कौन सी प्रिपरेशन करनी है। allotment letter तो आपका आ जाएगा, लेकिन इससे पहले भी बहुत सारी ऐसी प्रिपरेशन है जो आपको करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपके पास आप यदि कॉलेज में वाकई में एडमिशन लेना चाहते हो, आपको पता है सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए। देखिए सबसे पहले कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास अभी इस समय रेडी होने चाहिए। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले allotment letter तो आपको मिल ही जाएगा, अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपको allotment letter है वो मिल जाएगा। ये बहुत ही कंपलसरी डॉक्यूमेंट्स है जो आपको कॉलेज में मांगा जाएगा। इसमें allotment letter में आपका क्या होगा, आपका कॉलेज का यानी कि आपको कौन से कॉलेज मिली है वो इसमें आपका मेंशन होगा, पूरी डिटेल कौन से कॉलेज कहाँ पर है क्या है, पूरी डिटेल इस allotment letter में आपकी मेंशन होगी।
तो ये allotment letter आप डाउनलोड कर लेना ई मित्र के सहायता से। सो ये डॉक्यूमेंट्स। दूसरी बात, allotment letter नहीं, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको रिक्वायर्ड होंगे। तो देखिए, फर्स्ट पहले टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट अभी से रेडी कर लेना ओरिजिनल, साथ ही इसकी ट्वेल्थ की टी सी, जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपके होने चाहिए ओरिजिनल। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, काफ़ी सारे स्टूडेंट है वो इसकी फोटोकॉपी रखते हैं, फोटोकॉपी नहीं चलेगी। ये देखिए, ये आपके डॉक्यूमेंट्स है वो ओरिजिनल होने चाहिए। इसके साथ साथ एक और डॉक्यूमेंट्स आता है आपका, जो आपके जो दो डॉक्यूमेंट्स जो संयुक्त होते हैं, जैसे फर्स्ट है जाति प्रमाण पत्र, ये भी आपका इंपॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट्स है जाति प्रमाण पत्र, ये आपके पास होना चाहिए, ओरिजिनल, पुराना नहीं होना चाहिए, काफ़ी सारे स्टूडेंट के पास पुराना होता है। दूसरा यहाँ पर देखिए मूल निवास प्रमाण पत्र, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। साथ ही इसके साथ एक और डॉक्यूमेंट्स है जो काफ़ी कम स्टूडेंट्स के पास होता है, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका, जो है मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, ये आपका होना चाहिए मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, ये आपके पास होना चाहिए, इसके बिना भी आपका कॉलेज में एडमिशन नहीं होगा। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट कैसे बनवाते हैं, वेरी सिंपल है, आपको सिंपली ई मित्र पर जाना, ई मित्र पर वहाँ पर बोलना मुझे मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट चाहिए, जो है वो आपको ऑनलाइन वहाँ पर फॉर्म दे देगा, उस फॉर्म में आपको पूरी डिटेल भर देनी है अपने संबंधित, और यहाँ पर जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ पर जाकर गवर्नमेंट डॉक्टर के हस्ताक्षर करवा लेने, और वहीं आपका होगा मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। और अंतिम में बात करें तो फीस, जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, फीस आपके बहुत ही ज़रूरी है, अभी आप फीस का इंतजाम कर लीजिए, क्योंकि यदि आपको प्राइवेट कॉलेज मिल रहा है या कोई भी कॉलेज मिल रहा है तो उसमें सबसे पहले आपकी फीस के बिना एडमिशन बहुत ही मुश्किल होता है, तो आपकी फ़ीस वहाँ पर जमा करवानी होगी। जितनी भी फीस है, आप कहोगे सर फीस का हमें कैसे पता चलेगा प्राइवेट कॉलेज में, तो वहाँ पर फीस अपनी कॉलेज में कांटेक्ट कर लेना और वहाँ पर जो जितनी भी फीस है वो फिर जमा करवा सकते हो। फीस भी आपके पास रेडी होनी चाहिए, जितनी भी फीस है लगभग मिनिमम सेवेंटी सेवेंटी के आपकी फीस है, तो सेवेंटी के फीस आपके पास होनी चाहिए यहाँ पर जमा करवाने के लिए। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट, काफ़ी सारे ऐसे कॉलेज है जो इसको लगभग अलग अलग किस्त में लेते हैं, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे कॉलेज हैं जो एक साथ ये फीस लेते हैं, तो फीस भी आपके पास होनी चाहिए। ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए फर्स्ट राउंड वालों के लिए। Allotment letter first week April में आ जाएगा और आपकी ज्वाइनिंग है वो सेकंड वीक अप्रैल तक हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, कोई घबराने की बात नहीं है, ठीक है। ये तो कंप्लीट हो जाएगा। अब क्या होगा कि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो फर्स्ट राउंड कंप्लीट मान लो हो, कंप्लीट होने के बाद में सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट लेना चाहते हैं। देखिए सेकंड राउंड का अभी जो है टाइमिंग नहीं दिए गए, लेकिन सेकंड राउंड में आपको बता दूं जब इन फर्स्ट राउंड वालों का कंप्लीट हो जाएगा सब कुछ, ज्वाइनिंग सब कुछ, इनका रिपोर्टिंग टाइम अलॉटमेंट जारी होने के बाद में रिपोर्टिंग टाइम सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा, तब सेकंड राउंड का यहाँ पर स्टार्ट की जाएगी। तो जब तक इनका काम कंप्लीट नहीं होता तब तक आपकी सेकंड राउंड है वो स्टार्ट नहीं की जाएगी स्टूडेंट।
और काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसके फर्स्ट राउंड में नहीं मिला तो वो सेकंड में भी काम जो है यहाँ पर ले सकते हैं एडमिशन। तो ये प्रोसेस है पूरी चल रही है। तो इस प्रोसेस को मुझे लगता है पूरा कंप्लीट होने में अप्रैल का जो पूरा समय है, अप्रैल अप्रैल पूरा लग जाएगा, यानी कि फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड पूरे कंप्लीट होने में आपका एडमिशन पूरा प्रोसेस कंप्लीट यानी कि रेगुलर कंप्लीट होने में अप्रैल अप्रैल तो लग ही जाएगा पूरा कंप्लीट होने में आपका बेंच। तो स्टूडेंट ये आपका अप्रैल लग जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, यानी कि वन मई से आपका हो सकता है आपका सेशन है वो शुरू हो जाए। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट वन मई से, जी हाँ वन मई लग ही जाएगा आपका सेशन कंप्लीट होने में। तो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो काफ़ी समय से मुझे कॉल कर रहे थे कि सर वन हमारा सेशन कब तक शुरू हो जाएगा, तो वन मई यहाँ पर लग जाएगा आपका, क्योंकि अप्रैल में एडमिशन की प्रोसेस कंप्लीट होने में लग जाएगा। और यहाँ पर देखिए एक और इम्पोर्टेंट बात है, यदि आपका एडमिशन कंप्लीट हो जाता है तो तुरंत आपको जो है स्कॉलरशिप का फॉर्म ये आपको यदि आप एलिजिबल है तो वहाँ पर भरवा देना स्टूडेंट्स। तो यदि मेरा स्कॉलरशिप पर स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है, आप देख लेना उस वीडियो को, यदि आप एलिजिबल हो तो फीस आपकी रिफंड हो जाएगी। तो स्टूडेंट ये कुछ बातें थी जो मैंने आपको बताई है। जो स्टूडेंट नए हैं अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके पूरी अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।